तो दोस्तों, हाल ही में आप लोग सुने होंगे कि भारत के द्वारा एडिशनल 200 और K9 Vajra आर्टिलरियों को खरीदने का एक डिसीजन लिया गया है। बेसिकली ये इंडियन आर्मी के artillery ब्रिगेड को मॉडर्नाइज करने का एक बहुत बड़ा प्लान है, जिसके तहत इन आर्टिलरियों को मेक इन इंडिया के अंतर्गत आर्म फोर्सेस के लिए खरीदा जाएगा। जबकि इससे पहले भी भारत ने करीबन सौ K9 Vajra आर्टिलरियों को खरीदा था, जिसे की एल कंपनी के द्वारा मेक इन इंडिया के अंतर्गत भारत में ही निर्माण किया गया था। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि K9 Vajra artillery में ऐसा क्या खासियत है जिसकी वजह से भारत के द्वारा इसे इतना पसंद किया जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों K9 Thunder या फिर कहते हो K9 Vajra असल में South Korea के द्वारा निर्माण किया हुआ एक 155 मिलीमीटर के सेल्फ प्रोपेल howitzer है, जिसका डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग बेसिकली तो रिपब्लिक ऑफ South Korea के मिलिट्री के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया गया था। लेकिन आज के दिन में K9 Thunder खाली South Korea में ही इस्तेमाल नहीं हो रहा है, बल्कि इसे वेपन के मार्केट में या फिर कहे तो इंटरनेशनल ट्रेड मार्केट में एक प्रमुख हथियार के रूप में देखा जाता है। दोस्तों, South Korea के द्वारा इन गनों को डेवलप करने के लिए 9 साल के समय लगा। रिपोर्ट के मुताबिक South Korea की तरफ से गनों का डेवलपमेंट का काम 1989 में शुरू किया गया और इसके डेवलपमेंट का समाप्ति 1998 में हुआ, जबकि इसके एक साल बाद मतलब 1999 में South Korea के द्वारा K9 Thunder के पहला वर्जन को अपने आर्मी में ऑपरेशनली शामिल किया गया, जबकि इसके करीबन 19 साल बाद मतलब साल 2018 में South Korea की तरफ से अपने पुराने K9 Thunder के एक मॉडर्नाइज वर्जन मतलब K9A1 Thunder का डेवलपमेंट किया गया और उसी साल South Korea की तरफ से अपने बेड़े के पुराने K9 थंडरों को रिप्लेस करने का भी जिम्मा ये नया K9A1 थंडरों को दिया गया। तो K9 Thunder आर्टिलरियों के अगर मैन्युफैक्चररों को देखा जाए तो डेवलपमेंट के शुरुआत के समय से ही इसका मैन्युफैक्चरिंग अलग अलग कंपनियों के द्वारा किया गया। साल 1999 में जब K9 Thunder के लार्ज स्केल में प्रोडक्शन का इरादा बनाया गया तो इसका प्रोडक्शन का जिम्मेदारी South Korea के Samsung Aerospace Industries को दिया गया, जबकि इसके एक साल के बाद ही K9 Thunder के प्रोडक्शन का जिम्मेदारी सैमसंग टेकविन को दिया गया, जो साल 2000 से लेकर साल 2015 तक इन गनों का प्रोडक्शन किया, जबकि उसके बाद फिर से एक बार गन के Manufacturer को बदला गया। जब K9 Thunder के नया वर्जन मतलब K9A1 Thunder आया तब साल 2019 में इसके मैन्युफैक्चरिंग का जिम्मा हनवा डिफेंस को दिया गया, जो अभी भी इन गनों का प्रोडक्शन कर रहा है। दोस्तों, हनवा डिफेंस असल में कोरिया के एक काफी नामी दामी कंपनी है जो कई तरीके के डिफेंस इक्विपमेंटों का मैन्युफैक्चरिंग करता है, जिनमें armour, robotic artillery weapon system, armoured vehicle, armoured personnel carrier, mobile artillery, mobile anti aircraft system, unmanned ground system तक शामिल है। हनवा डिफेंस को अगर देखा जाए तो ये South Korea के अन्य कंपनियों के जैसे ही एक टेक्नोलॉजी और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, लेकिन अगर पूरा वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो इसे एक बहुत बड़े कंपनी के रूप में भी देखा जाता है, क्योंकि हनवा डिफेंस अपने बनाया हुए इक्विपमेंटों को दुनिया में कई सारे देशों में सप्लाई करता है, जिनमें यूरोप के देश Norway, Estonia, Finland, Poland, Turkey जैसे देश तो शामिल है ही, साथ में एशिया में Bharat, Indonesia, Philippine, Malaysia, Vietnam जैसे देश भी शामिल है। दोस्तों, South Korea के ये हनवा डिफेंस की तरफ से निर्माण किए जाने वाले नए K9 Thunder गनों को दुनिया में सबसे बेस्ट सेल्फ प्रोपेल howitzer के रूप में भी देखा जाता है और इसका कारण है इन गनों के मोबिलिटी और टारगेट को लंबे डिस्टेंस से हिट करने का कैपेबिलिटी।
K9 Thunder के अगर टोटल परफॉर्मेंस को या डिप्लॉयमेंट को देखा जाए तो ये काफी तेज रफ्तार से एक जहां पे एक artillery बन सकता है तो वहीं पे फायर करने के बाद काफी तेज रफ्तार से एक व्हीकल का रूप भी ले सकता है और इस वजह से ये दुश्मन के टारगेटों के ऊपर ताबड़तोड़ हमला करने के बाद तुरंत ही अपने पोजीशन को बदल सकता है। और दोस्तों इन गनों के एक्सपोर्ट मार्केट में इतना अधिक चाहत इसीलिए भी है क्योंकि K9 Thunder आसानी से नेटो स्टैंडर्ड में तब्दील हो सकता है और इस वजह से ये नेटो के देशों की आवश्यकताओं को भी पूरा कर रहा है और कई सारे वेस्टर्न एलाइज द्वारा भी पसंद किया जाता है। दोस्तों K9 Thunder के अगर फायरिंग कैपेबिलिटी या फिर शूट करने का कैपेबिलिटी को देखा जाए तो ये दुनिया के किसी भी अन्य आर्टिलरियों के तुलना में काफी एडवांस तरीके से फायर हो सकता है। हनवा डिफेंस की तरफ से प्रोवाइड किया गया डेटा के मुताबिक एक बार artillery को ऑर्डर मिलने के 30 सेकंड के बाद ही फर्स्ट राउंड फायर किया जा सकता है, जबकि दूसरी तरफ यह भी बताया जाता है कि ये जो गन है ये चलते वक्त मतलब ड्राइव होते वक्त भी फायर कर सकता है। इवन हर 60 सेकंड में एक प्रोजेक्टाइल ये ड्राइव करते दरमियान फायर कर सकता है। तो दोस्तों एक सवाल ये भी है कि K9 Vajra या K9 Thunder के द्वारा किस तरीके के शेल्स को फायर किया जाता है। बेसिकली ये एक 155 मिलीमीटर बाई 52 कैलिबर के artillery है तो ये यही कैलिबर के शेल्स को फायर कर सकता है, पर ये डिफरेंट टाइप के नेटो स्टैंडर्ड के एमुनेशनों को फायर कर सकता है और इसके एमुनेशन के ऊपर डिपेंड करता है ये कितने दूर में टारगेट को हिट करेगा। बेसिकली जब K9 Thunder के द्वारा M107 HE shells को फायर किया जाता है तो ये करीब करीब 18 किलोमीटर के दूरी से टारगेट को हिट कर सकता है, जबकि इसके अलावा अगर K9 Thunder के द्वारा M549A1HE RAP shells को फायर किया जाता है तो ये करीबन 30 किलोमीटर के डिस्टेंस से टारगेट को हिट कर सकता है। K9 Thunder अगर K310 BBDP IMC ammunition का इस्तेमाल करता है तो ये 36 किलोमीटर दूर तक फायर कर सकेगा, जबकि अगर इसके द्वारा K307 BBHE fire किया जाता है तो ये 40 किलोमीटर तक टारगेट को हिट कर सकता है। पर इसके सबसे लंबे दूरी तक मार्क करने वाला एमुनिशन है K315 HE RAP, जो कि करीबन 54 किलोमीटर डिस्टेंस तक टारगेट को हिट करने में सक्षम है। और अगर इस गन के रेट ऑफ फायर को देखा जाए तो आपको जान के हैरानी होगा कि ये स्टेशनरी पोजीशन में 15 सेकंड में करीबन तीन राउंड्स को फायर कर सकता है, जबकि इसके मैक्सिमम फायरिंग स्पीड है हर मिनट में छह से आठ राउंड। जबकि अगर इसे सस्टेन मोड में लंबे समय तक फायरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाए तो पहले तीन मिनट में ये करीबन पर मिनट में दो से तीन राउंड के रफ्तार से गोलों को दाग सकता है और रिपोर्ट के मुताबिक लगातार साठ मिनट तक ऐसे सस्टेन मोड में काम कर सकता है। दूसरी तरफ दोस्तों ये टैंक नुमा एक artillery होने की वजह से प्रोटेक्शन का भी काफी अधिक आवश्यकता है, क्योंकि जब ये व्हीकल एक जगह से दूसरी जगह मूव करता है तो इसके ऊपर हमला होने का भी डर रहता है और ऐसे में क्रू के प्रोटेक्शन और इंटरनल इक्विपमेंट के प्रोटेक्शन काफी आवश्यक है। रिपोर्ट के मुताबिक K9 Thunder में जो आर्मर का इस्तेमाल किया गया है वो 155 मिलीमीटर के प्रोजेक्टाइल मतलब artillery के फ्रेगमेंट्स को झेल सकता है और साथ ही साथ 14.5 मिलीमीटर के आर्मर पियर्सिंग कैडरेज के प्रोजेक्टाइल को भी झेल सकता है। इवन एंटी पर्सनल माइंस भी इन व्हीकलों का कुछ बिगाड़ नहीं सकता। रिपोर्ट के मुताबिक इन सभी हथियारों से ये खाली क्रू को ही प्रोटेक्ट नहीं करता है बल्कि व्हीकल के अंदर इस्तेमाल होने वाले हर तरीके के ऑनबोर्ड इक्विपमेंट और एमुनेशन को भी प्रोटेक्ट कर सकता है। बेसिकली आर्मर के रूप में K9 Thunder में जो स्टील का इस्तेमाल किया गया है उसे पॉस्को कहा जाता है और ये टोटली South Korea के द्वारा इंडिजिनियसली डेवलप किया गया है और कंपनी के नाम से ही इसका नाम पॉस्को रखा गया है। रिपोर्ट के मुताबिक इंटरनेशनली इसे M I L one two five six zero H standard के स्टील के रूप में देखा जाता है। आर्मर के अलावा अगर इसमें इस्तेमाल होने वाले ऑनबोर्ड इक्विपमेंट को देखें तो ये काफी आधुनिक इक्विपमेंटों से लैस है और रिपोर्ट के मुताबिक K9 Thunder में फायर कंट्रोल सिस्टम भी है जो कि टेक्स्ट डॉस सिस्टम और विंडो ग्राफिक्स में ऑपरेट हो सकता है। इसके अलावा इसमें एक एडिशनल इंटीग्रेटेड डिजिटल मैप और गाइडेंस सिस्टम भी लगाया गया है, जबकि इसके जो इलेक्ट्रॉनिक्स है इसे ऐसे डिजाइन किया गया है ताकि ये इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्टाइल लोडिंग सिस्टमों के साथ भी कम्युनिकेट कर सके। इसके अलावा K9 Thunder में इंटरनल नेविगेशन सिस्टम और जीपीएस जैसे सिस्टम के साथ साथ periscope design, night vision system और कई तरीके के सेंसर्स के साथ कई तरीके के डिस्प्लेस भी है जो अलग अलग व्यू को प्रोवाइड करने के साथ साथ रिवर्स मूवमेंट के लिए भी व्यू प्रोवाइड कर सकता है। पर दोस्तों K9 Thunder के हर एक इक्विपमेंट कोरियन मेड नहीं है, बल्कि इसमें इस्तेमाल होने वाला जो इंजन है वो असल में जर्मनी कंपनी MTU के द्वारा प्रोवाइड किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक इसमें S T X M T U M T eight eight one K A five hundred series के इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जो कि एक eight cylinder water cooled diesel engine है और ये artillery को 735 किलोवाट के पावर प्रोवाइड कर सकता है, वो भी 2700 आरपीएम और 1000 हॉर्स पावर के दर पे। जबकि ट्रांसमिशन के लिए इसमें एस एन टी डायनामिक्स के X double one double zero five A three transmission system का इस्तेमाल किया गया है, जो फ्रंट में चार और रिवर्स में दो हाइड्रोन्यूमेटिक सस्पेंशन सिस्टम से लैस है। और दोस्तों इस इंजन और ट्रांसमिशन सिस्टम के सहारे ये जो टैंक है ये करीब करीब 360 किलोमीटर के डिस्टेंस कवर कर सकता है और वो भी 67 किलोमीटर पर आवर के मैक्सिमम रफ्तार से। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।